Hello guys, welcome back to my channel again Digital Milind. और आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर करने वाले हैं, that is how to optimize your title tags like a pro. अगर आप लोगों को प्रो लेवल का Title Tag ऑप्टिमाइज करना है तो आप लोगों को ये वीडियो देखना बहुत जरूरी है। तो चलो शुरू करते हैं। Sir, what are the points that I need to consider before structuring my title tag? तो मैं इस चीज के लिए जा रहा हूं और कुछ पॉइंटर्स देखते हैं पहले तो। Okay, now so title optimization. तो think of a title tag as the name for a shop. Search engines are like shoppers. It sees the title on each web page and determine whether this would be a good result based on its text. तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है आपका टाइटल, वो कैसे दिखता है, हाँ वो इंपॉर्टेंट है। हमें पहले देखना पड़ेगा सर ये Title Tag होते कहाँ पर है और दिखता कहाँ पर है। चलो तो बात करते हैं, let's get into Google and search for keyword. तो मैंने एक कीवर्ड सर्च कर लिया, digital marketing courses in Pimpri Chinchwad, और जैसे ही मैं नीचे आता हूँ आप लोगों को अलग-अलग यहाँ पे वेबसाइट दिख रही होगी। ओके, ये SEO के रिजल्ट्स है, ये सारे लोगों को पता है, राइट। लेकिन हम लोग बात करने वाले हैं दिस पर्टिकुलर स्नाइपेट के बारे में। जब कभी भी एक कोई पर्टिकुलर का स्ट्रक्चर Google दिखाता है दैट इज कॉल्ड एज, और प्रीव्यू Google दिखाता है that is called as Google snippet. Google snippet में हम लोग बात कर रहे हैं this is the meta title, इसके बारे में जो सबसे इंपॉर्टेंट है और बहुत ज्यादा हाईलाइटेड है। देखो सबसे पहले ये दिख रहा है, सबसे पहले ये दिख रहा है, सबसे पहले ये दिख रहा है, और इसी के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। तो कुछ पैरामीटर है, डेफिनेटली होंगे, तभी जाके आपका जो पर्टिकुलर वेबसाइट है वो रैंक होगा, अदरवाइज नहीं रैंक होगा। तो हमें वो फॉलो करने जरूरी है। तो अब ये तो समझ गया कि हम लोग इसके बारे में बात कर रहे हैं, Title Tag के बारे में बात कर रहे हैं। ये Title Tag जनरली HTML के टाइटल टैग्स होते हैं और वेबसाइट के बैकएंड में इसे लिखा जाता है। आप लोग ऑलरेडी वर्डप्रेस पे काम कर रहे होंगे या फिर दूसरे कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पे अगर बात कर रहे होंगे तो आप ये Title Tag कहीं पे भी डाल सकते हो, there is no problem at all. Okay, तो पॉइंट्स की बात कर रहे थे सर, कौन से कौन से पॉइंट्स हैं? तो चलो हम लोग बात कर रहे हैं पॉइंट्स के बारे में। ओके चलो, so so how to use title tags. Title tag is the opening statement of your site. तो अभी हमने देखा कि जब कभी भी आप कोई Google पे कीवर्ड सर्च करते हो, सबसे हाईलाइटेड अगर कोई पार्ट दिखता है तो that is the title tag, वो Title Tag है। तो Title Tag अगर आप देखते हैं सर, तो इसमें कुछ लिमिटेशंस भी होंगे, हाँ वो भी होंगे, वो देखते हैं।
Title must have important keywords at the beginning. Second point जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जब कभी भी आप लोग कोई टाइटल ऑप्टिमाइज करने के लिए देखते हो तो वहां पर आप लोगों ने कीवर्ड यूज करना बहुत जरूरी है। अब कीवर्ड किस तरीके से यूज कर सकते हैं, तो आप लोगों ने ऑलरेडी कीवर्ड्स निकाले होंगे, दैट आई डेफिनेटली बेट। अगर आपको कीवर्ड स्ट्रैटेजी नहीं पता होगी तो आप लोग हमारे पुराने वीडियोस देखिए और हम लोगों ने वहां पे बहुत अच्छी स्ट्रैटेजीज बता के रखी है and you will get a good results with the help of this keyword strategies. Okay, चलेगा। तो हम लोग बात कर रहे थे कि ये टाइटल किस तरीके से ऑप्टिमाइज हुआ है। तो यहाँ पे हमने डाला हुआ है digital marketing courses in Pimpri Chinchwad. तो सर ये तो आपका कीवर्ड आपने डाला हुआ है। यस, ये हमारा हमने कीवर्ड ऐड ऑन किया हुआ है। अब ये क्यों किया है? बिकॉज बाकी लोगों ने यहाँ पे इस तरीके से कोई भी टाइटल ऑप्टिमाइज नहीं किया था, तो हमें पता चल गया कि ये हम लोग यूज कर सकते हैं। आपका जो टाइटल है वो यूनिक होना चाहिए, जिसके अंदर में हमने बोला था कि सर कीवर्ड होना चाहिए, तो कीवर्ड भी है, यूनिक भी है, बाकी लोगों से अलग-अलग है। आप बोलोगे कि सर ये भी तो सेम है, लेकिन हमारा हमने पहले बनाया था, इसके बाद में इन्होंने बनाया और यहाँ पे स्पेस नहीं है। तो इसके वजह से होता क्या है कि जो भी बंदा पहले बनाता है और उसका देख के अगर कोई दूसरा वेबसाइट या फिर कोई यू नो पर्सन है वो उसको कॉपी करता है तो उसका रैंक नहीं होगा, हमारी यूआरएल या फिर हमारा स्ट्रक्चर रैंक होगा। सो लुक एट दिस, तो रैंक भी हो गया, नंबर वन पे भी दिख रहा है। ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है आपके सामने। ओके सर ठीक है, किस तरीके से हो सकता है? और तो टाइटल जो है वो अलग-अलग तरीके से आप डिफाइन कर सकते हो। कभी इसके सामने आप बेस्ट लगा सकते हो, कभी आप इसके सामने टॉप लगा सकते हो, कभी आप इसके सामने you know this kind of hash one, मतलब हैश टैग वन भी लगा सकते हो, दैट इज नंबर वन। या फिर आपने यहाँ पे digital marketing courses in Pimpri Chinchwad लिखा, बार करके आपने आपका ब्रांड का नाम लिखा, ये भी आप कर सकते हो, राइट। परफेक्ट, मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर। तो इस तरीके से आप हमेशा आपका जो टाइटल है वो यूनिक कर सकते हो, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। और हमारा कीवर्ड्स भी हम लोगों ने यूज कर लिया। सर इसके अलावा क्या, इसके अलावा कुछ पॉइंट्स देखते हैं। और every page should have different title based on the theme of the page. अब आपके जो वेबसाइट है उसमें अलग-अलग पेजेस है, तो जरूरी नहीं है कि आप लोग एक टाइटल सब जगह पे यूज करो, कभी नहीं करना है। सारे पेजेस अलग है, सारे पेज का एक तो प्रोडक्ट्स होंगे या फिर सर्विसेज होगी या फिर कोर्सेज होगी, राइट। तो सारे जो पर्टिकुलर टाइटल्स है पेजेस के वो अलग-अलग होने चाहिए, कभी भी रिपीट नहीं कीजिए। Okay, so This is very important point. Title should be about 60 characters. अगर आप इसे ठीक तरीके से देखते हो तो आप लोगों को पता चलेगा कि यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर टाइटल दिख रहा है वो विजिबल है। और Google का एक बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर है कि अगर आप 60 कैरेक्टर से ज़्यादा यूज कर रहे हो कैरेक्टर्स तो इस तरीके से डॉट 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 दिखेगा, मतलब आपका जो टाइटल है ये विजिबल नहीं है स्नाइपेट पे, प्रीव्यू पे, तो वो विजिबल होना चाहिए। उसीलिए you need to limit your title like anything. Perfect. तो देखो कितना प्रॉपरली यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया है, लिमिट किया हुआ है और वो अच्छे तरीके से विजिबल भी है। This is one of the important parameter जैसे मैंने बताया था। तो सर ये तो बहुत बढ़िया हुआ है, बट एक बात बताइए, विथ स्पेसेस विदाउट स्पेसेस, मतलब इसकी बीच की जो स्पेस है वो भी Google कंसिडर करता है? यस, वो भी Google कंसिडर करता है, वो भी हमें देख के समझना है। चलो बहुत बढ़िया है, ओके। फिर उसके बाद में बात आई title for click through rate और optimizing for more search engine ranking. Google हमेशा आपका टाइटल देखता है, आपके वेबसाइट में जाता है। हालांकि बहुत सारे फैक्टर कंसिडर्ड होते हैं, हम लोग सारे फैक्टर्स कवर अप कर रहे हैं। हम लोगों ने यूआरएल स्ट्रक्चर कवर अप कर लिया, title tag कवर अप कर लिया, इसके बाद का वीडियो आएगा यू नो मेटा डिस्क्रिप्शन के बारे में बात करेंगे, फिर मेटा कीवर्ड्स के बारे में बात करेंगे, तो बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन स्पेसिफिकली अगर हम लोग बात करेंगे, जो टाइटल है वो यूनिक होना चाहिए, उसके बाद में लिमिट होना चाहिए, उसके बाद में आप लोगों को ये समझना है कि कोई टूल यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत बार लोग क्या करते हैं कि कोई भी एआई टूल यूज़ कर लेते हैं फॉर क्रिएटिंग अ टाइटल, तो वैसा नहीं कीजिए। ये बहुत सिंपल और इजी स्ट्रक्चर है टू क्रिएट इट, और आप ये सर्च भी कर सकते हो ना, बहुत सिंपल है। आपने सर्च कर लिया, देख लिया कि किस लोगों ने क्या क्या यूज किया हुआ है, वो यूज नहीं करना है, नया टाइटल आप रेडी करके आप आपके वेबसाइट पे डाल सकते हो। बहुत सिंपल है। Google will select the best title it wants for search snippet. तो Google क्या करता है, जो टाइटल अच्छा है, जो बेस्ट टाइटल है, उसे वो लगता है कि हाँ ये title is best for this particular website to show it to my users, तो वही टाइटल आपका सिलेक्ट होगा। अभी आप देखोगे कि Google काम किस तरीके से करता है, तो Google try to satisfy the users, right. तो यूजर्स को सेटिस्फाई करने के लिए आप लोगों ने जो कुछ भी चीज़ें स्ट्रक्चर की हुई है रैंकिंग करने के लिए, वो आपको Google के पैरामीटर के हिसाब से करनी है, तभी जाके Google रैंक करेगा। एज ए डिजिटल मार्केटर आप लोगों को दो चीज़ों को फॉलो करना है, एक तो यूजर को वो सेटिस्फाई होना चाहिए, दूसरा क्रॉलर को, Google क्रॉलर को या फिर Google बॉट को वो सेटिस्फाई होना चाहिए। जब ये दोनों प्रॉपरली सेटिस्फाई होते हैं तो you get a good ranking, right. तो ये सारी चीजें आपको धीरे-धीरे समझ में आएगी। I hope this tutorial will help you to rank your website as well and चलो उसके लिए हम लोग बाकी के भी पैरामीटर बाद में फॉलो करेंगे। It's time to say bye bye, take care.